नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है नई वीडियो के अंदर। दोस्तों मेरा नाम है पृथ्वीराज वर्मा और आप देख रहे हैं Simple Ayurveda. दोस्तों अगर आपको भी एक अच्छे बिजनेस की तलाश है और आप भी ये चाहते हैं कि आपका एक अच्छा सा बिजनेस हो, आपकी एक छोटी सी फैक्ट्री हो, आपका एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हो और आप भी महीने की अच्छी खासी कमाई है वो कम इन्वेस्टमेंट लगा करके अच्छी खासी कमाई है वो कर लें, तो दोस्तों आज के वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसा ही एक बिजनेस बताने वाला हूं जो कि आप पंद्रह बीस हज़ार रुपये में घर से स्टार्ट कर सकते हैं। घर पे ही अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाल सकते हैं और महीने के चालीस पचास हज़ार रुपये आप घर बैठे आसानी से कमा सकते हैं। आप चाहे लेडीज़ हो, आप चाहे जेंट्स हो, कोई भी हो, इस बिजनेस के अंदर सभी सूटेबल है और कोई भी कर सकता है। आप चाहे पढ़े लिखे हो, आप चाहे कम पढ़े लिखे हो, तो भी इस बिजनेस को आप कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से स्टार्ट होने वाला और सबसे कम इन्वेस्टमेंट में स्टार्ट होने वाला ये बिजनेस है दोस्तों। तो वीडियो आप कंप्लीट देख लेना और बहुत ही ध्यान से देख लेना। इस वीडियो के अंदर मैं बहुत ही आपको यूजफुल जानकारी है वो देने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि मैं हर टाइम आपको लगभग साबुन के ऊपर वीडियो है वो देता रहता हूँ। जो घर से बनने वाले प्रोडक्ट हैं, जो घर से मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट होने वाली है, ऐसे प्रोडक्ट के ऊपर मैं आपको वीडियो देता रहता हूं। तो दोस्तों उसी से रिलेटेड हमारा आज का ये वीडियो है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे इस प्रकार के साबुन बनाने के ऊपर, लेकिन इसकी आज मैं आपको एक्चुअल कॉस्ट निकाल करके दिखाऊंगा। बहुत सारे लोगों के डाउट है, कमेंट आते हैं हमारे पास, व्हाट्सएप पे मैसेज आते हैं, तो वो ये पूछते हैं कि सर ये साबुन तो हमें पच्चीस रुपये में पड़ रहा है, तीस में पड़ रहा है, पैंतीस रुपये में पड़ रहा है, आपसे किट परचेज कर रहे हैं तो फिर हम इसको सेल कितने का करें। दोस्तों इसका जो एक्चुअल प्राइस है दोस्तों साबुन का वो तेरह रुपये कॉस्टिंग आती है। अगर आप, मैं बताऊंगा उस तरीके से अगर आप इस साबुन को बनाते हैं तो सौ ग्राम का साबुन बनाने में आपकी तेरह रुपये कॉस्ट आएगी और इसका होल सेल प्राइस है वो बीस रुपये से पच्चीस रुपये के बीच में है। और रिटेल प्राइस की बात करें तो पैंतीस रुपये से चालीस रुपये के बीच में लोग मुझसे ये साबुन परचेज करके आगे पैंतीस रुपये चालीस रुपये में इसको सेल कर रहे हैं। और अगर इस प्रकार की पैकिंग की बात करें तो इसके अंदर दस साबुन है, ये इसका जो वेट है वो वन के जी है और इसकी टोटल जो इन्वेस्टमेंट आई है वो हमारे एक सौ तीस रुपये इन्वेस्टमेंट आई है, यानी हमारी लागत इसके ऊपर एक सौ तीस रुपये आई है और इसका सेलिंग प्राइस है वो चार सौ रुपये है। दोस्तों अगर यहाँ पर तीन सौ पचास रुपये भी आप मान के चलते हैं तो आप देख सकते हैं दो सौ बीस रुपये आप एक पैकेट से कमा सकते हैं। अगर आपने दिन के अंदर दस पैकेट ऐसे सेल कर दिए तो बाईस सौ रुपये आप कमा सकते हैं रिटेल के अंदर। अगर दोस्तों आपने ये पैकेट होलसेल में सेल किए हैं तो आपको मार्जिन यहाँ पर मिल जाता है बीस रुपये में। अगर आप एक साबुन बेचते हैं तो आपको सात रुपये एक साबुन के ऊपर प्रॉफिट मिलता है दोस्तों, और सात रुपये एक साबुन के ऊपर प्रॉफिट मिलता है। दस साबुन पे आपका सत्तर रुपये प्रॉफिट हो गया, यानी इस पैकेट के ऊपर आपका सत्तर रुपये प्रॉफिट हो गया। और दोस्तों अगर आप होलसेल में सेल करते हैं तो एक दुकानदार को 10 किलो साबुन बेचना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपने 10 दुकानों पे ऐसे 10-10 पैकेट बेचे तो आपने 100 पैकेट सेल कर दिए। और दोस्तों 100 पैकेट के ऊपर अगर मार्जिन निकालें तो सत्तर रुपये एक पैकेट के हिसाब से सात हज़ार रुपये डेली के होते हैं।
आपको दिखने में प्रॉफिट छोटा दिख रहा है, लेकिन जब आप इसका सही तरीके से कैलकुलेशन निकालेंगे तो आपको इसकी कमाई का अंदाज़ा लगेगा। अब दोस्तों को आप में से बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि आप फिर ये बिजनेस क्यों नहीं करते। दोस्तों मैं कर रहा हूँ, मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ, आपको बहुत सारे वीडियो दे रहा हूँ। आपने देखते होंगे कि हफ्ते के अंदर दो चार वीडियो हमारे आते हैं, उसके अंदर मैं साबुन बनाता हूँ दस किलो, बीस किलो, पचास किलो। तो दोस्तों वो साबुन बना करके मैं वापस मेरे पास ही नहीं रखता हूँ, वो सेल हो जाती है एंड टू एंड ही। और उसके बीच में भी हमारे बहुत सारे बैच बनते हैं, उसके अंदर मुझे टाइम नहीं मिलता है वीडियो बनाने का, लेकिन कुछ कुछ बैच के अंदर कुछ स्पेशल फीचर होता है तो मैं उसका वीडियो शूट कर लेता हूँ। तो जो नाइट में हमारे बैच बनते हैं उसका मैं वीडियो शूट नहीं कर पाता हूँ। तो बहुत सारे बैच हमारे नाइट के अंदर बनते हैं, क्योंकि नाइट में हमें टाइम मिलता है, दिन के अंदर हमें किट वगैरह पैक करने में टाइम नहीं मिलता है, वीडियो शूट करना होता है और भी बहुत कुछ काम होता है। तो दोस्तों वीडियो को बड़ा ना करते हुए मैं इस वीडियो को आपको सारांश बता देता हूं कि किस प्रकार से हम इसकी कॉस्टिंग है वो निकालेंगे, तेरह रुपये में बनाएंगे। अब दोस्तों इस बिजनेस को आप दो तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। या तो आप पहले से सीखे हुए हैं, इस बिजनेस को जानते हैं कि ये sabun kaise banta hai, तो आप रॉ मटेरियल पंद्रह बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर दीजिए और उसके अंदर आपका तेरह रुपये कॉस्टिंग आएगा साबुन का। अगर आपको ये बिजनेस पहले आपको ये हिचक है कि मैं इस बिजनेस को कैसे स्टार्ट करूँ, कहाँ से मटेरियल मिलेगा, कैसा रहेगा, कैसी क्वालिटी है, तो आप हज़ार पंद्रह सौ पच्चीस रुपये के हमारे पास किट है, वो किट परचेज करके आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। चलिए यहाँ तक तो हो गई आपको बिजनेस के बारे में बात और इन्वेस्टमेंट के बारे में बात। अब देखते हैं कि ये साबुन की कॉस्टिंग कैसे हमें निकालनी है और साथ के साथ मैं आपको दिखाऊंगा कि साबुन को आपको बनाना कैसे है। तो दोस्तों इस साबुन को बनाने के लिए यहाँ पर हमें सबसे पहले जरूरत पड़ती है सोप बेस की। तो आप इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं कि हमने सोप बेस लिया है, एक बर्तन के अंदर हमने सोप बेस लिया है छः किलो, और दूसरा जो हमारे पास एक प्लास्टिक का बर्तन है उसके अंदर हमने दो के जी सोप बेस लिया है। तो ये दो जगह सोप बेस में हमने इसलिए लिया है क्योंकि सोप बेस होता है वो चिप्स के अंदर होता है, तो एक बार में आठ किलो इस बर्तन के अंदर आएगा नहीं, और हमारे पास जो बर्तन है ये आठ किलो कैपेसिटी का है। तो, तो जब ये थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा तो बाद में हम ये जो दो किलो है हमारा ये हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इस प्रकार से हमें सोप बेस लेना है और सोप बेस को सबसे पहले हमें मेल्ट करना होता है। तो इस प्रकार से हमें मेल्ट करना है और मेल्ट करने के लिए हम इसको गैस स्टोव पर रखेंगे और धीमे आंच पे इसको मेल्ट करना है। अब दोस्तों यहाँ पर साथ के साथ कॉस्टिंग की बात कर लेते हैं। देखिए जब आप किट लेते हैं तो किट के ऊपर कॉस्टिंग नहीं निकलता है, उसके ऊपर शिपिंग चार्ज होता है, पैकिंग चार्ज होता है, फिर उसके अंदर सोप मोल्ड भी होता है, उसके ऊपर आप रेट निकालना भूल जाते हैं। तो यहाँ पर हम रेट निकालेंगे दोस्तों सौ के जी मटेरियल के ऊपर, यानी आप पंद्रह बीस हज़ार रुपये अगर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको सौ के जी मटेरियल है वो मिल जाता है। और सौ के जी के ऊपर हम आज का इन्वेस्ट निकालें जिसको समझने में आपको भी आसानी होगी। तो यहाँ पर दोस्तों अगर सौ के जी सोप बेस की रेट की बात करें तो सौ रुपये पर के जी हमें सोप बेस मिल जाता है, जो कि आप यहाँ वीडियो में देख सकते हैं स्क्रीनशॉट में, जो कि ये हमारा रेट है और सबसे बेस्ट क्वालिटी का सोप बेस है, ultra clear transparent glycerin soap base है। ये सौ रुपये किलो आपको मिल जाता है। तो एक किलो सोप बेस का यहाँ पर रेट होता है सौ रुपये अगर आप सौ के जी लेते हैं। अगर आप सौ के जी से कम लेते हैं तो आपको रेट है वो हाई जाता है। जैसे पचास के जी का एक सौ दस रुपये किलो हो गया, पच्चीस के जी का एक सौ बीस रुपये किलो हो गया, और उससे कम अगर आप लेते हैं तो एक सौ तीस रुपये किलो आपको लगता है। तो मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूँगा आप सौ किलो सोप बेस लें तो सौ रुपये पर के जी आपको ये पड़ जाता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर अगर आप लीटर में फ्रेग्रेंस लेते हैं, एक लीटर फ्रेग्रेंस लेते हैं बल्क के अंदर, तो एक लीटर फ्रेग्रेंस का दो हज़ार रुपये होता है।
और अगर आप एक लीटर कलर लेते हैं तो एक लीटर कलर का दोस्तों यहाँ पर चार सौ रुपये होता है। तो यहाँ पर हमें मेन जो हमारे इंग्रेडिएंट्स है, जो रॉ मटेरियल है, वो हमारा हो गया सोप बेस, फ्रेगरेंस और कलर। उसके बाद में हमारा जो सोप मोल्ड होता है उसके ऊपर आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट करनी है। उसके बाद में आपको इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है क्योंकि वो वन टाइम आपको परचेज करना है। तो अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा सोप बेस है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। तो हमने यहाँ पर सौ रुपये का सोप बेस लिया है। अब दोस्तों हम इसके अंदर कलर ऐड करेंगे तो एक किलो सोप बेस के अंदर हमारा दस एम एल कलर जाता है। अगर हम येलो कलर ऐड कर रहे हैं तो दस एम एल तक जाता है, कई बार कम भी जाता है। अगर आप कलर अच्छा देना चाहते हैं तो दस एम एल तक डाल सकते हैं। अगर आप दूसरा कोई कलर दे रहे हैं, ब्लू, ग्रीन, ऑरेंज, जो भी कलर दे रहे हैं तो वो आपका दो से तीन एम एल जाएगा। तो यहाँ पर हम जो इसके अंदर कलर ऐड कर रहे हैं एक किलो सोप बेस के अंदर हम यहाँ पर कॉस्टिंग निकाल लेते हैं कि हमने येलो कलर ऐड किया है और इसका ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम रेट निकालें तो चार रुपये हमारा आ गया दस एम एल का। तो यहाँ पर हम चार रुपये मान के चलते हैं कि चार सौ रुपये लीटर है तो दस एम एल का यहाँ पर हमारा चार रुपये खर्चा आ गया कलर का। तो यहाँ पर तक हमारी कॉस्टिंग आ गई एक सौ चार रुपये। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कलर हमारा सेट हो चुका है। इसके ऊपर थोड़ी बहुत कई बार फोमिंग आती है, वो आप चम्मच की सहायता से हटा सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों हमें इसके अंदर ऐड करना है फ्रेगरेंस और यहाँ पर हम बना रहे हैं पियर्स का साबुन। तो हमने यहाँ पर ऐड किया है येलो कलर। जो मेरे हाथ में आप साबुन देख रहे हैं इस प्रकार का हम साबुन बना रहे हैं और इसके अंदर हमने ऐड ऐड किया है येलो कलर। और उसके बाद में हम इसके अंदर पियर्स का ही फ्रेगरेंस ऐड कर रहे हैं, जो कि आप अगर एक लीटर की पैकिंग लेते हैं तो आपको दो हज़ार रुपये में मिल जाता है। तो यहाँ पर हम कलर ऐड कर रहे हैं दस एम एल। हम बना रहे हैं हाई परफ्यूम के अंदर। अगर आपको क्वालिटी थोड़ी लो रखनी है तो आप पाँच एम एल भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर दस एम एल ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो इसकी फ्रेगरेंस की कॉस्टिंग आई है दोस्तों वो आई है बीस रुपये। तो यहाँ तक हमारी कॉस्टिंग आ गई एक सौ चौबीस रुपये दस साबुन के ऊपर आएगी, यानी एक किलो साबुन के ऊपर हमारी चौबीस रुपये कॉस्टिंग, एक सौ चौबीस रुपये कॉस्टिंग हमारी आ गई। अब दोस्तों नेक्स्ट स्टेप है हमारा कि ये जो सोप, हमारा जो सोप बेस है ये हमने मेल्ट कर लिया है, अब ये तैयार हो गया। अब इसको सोप मोल्ड के अंदर निकालना है। तो सोप मोल्ड का मैंने आपको बता दिया कि वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, आप कितने भी सोप मोल्ड परचेज कर सकते हैं, आप दस कर सकते हैं, पाँच कर सकते हैं, पचास कर सकते हैं, कितने भी कर सकते हैं, जितनी आपकी कैपेसिटी, जितना आपको इन्वेस्टमेंट करना है। अब दोस्तों सोप मोल्ड के अंदर हमें इसको निकालना है। जब हम इसको सोप मोल्ड के अंदर निकाल रहे हैं तो इसके ऊपर आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर फोमिंग आ रही है, थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की फोमिंग आ रही है, ऊपर से साबुन हमें क्लियर नहीं दिख रहा है। तो इसके लिए सोल्यूशन आता है आईपीए का। आईपीए का पूरा नाम है आइसोप्रोपाइल अल्कोहल। तो इसका जब हम इसके ऊपर स्प्रे करेंगे तो ऊपर की जो फोमिंग आई है धीरे धीरे हट जाती है। आपको एक बार स्प्रे करना है, फिर आपको करीब 20-30 सेकंड बाद में इसके ऊपर दोबारा और थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का स्प्रे करना है, उसके बाद में ये ऊपर की फोमिंग है वो हट जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप ऐड कर सकते हैं एक से दो रुपये हमारा आईपीए जाएगा एक किलो सोप बेस के अंदर स्प्रे करने से। तो यहाँ पर हम दो रुपये ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हो गए हमारे एक किलो के अंदर एक सौ छब्बीस रुपये इन्वेस्ट हो गए यहाँ तक।
उसके बाद में दोस्तों हमारा यहाँ पर गैस का जो खर्चा है वो दो रुपये मान लेते हैं कि गैस के ऊपर हमारा एक किलो सोप बेस को मेल्ट करने में दो रुपये खर्चा आया, यानी दस किलो अगर आप सोप बेस मेल्ट करते हैं तो आपको करीब सात से आठ मिनट लगते हैं। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि हमारा दो रुपये खर्चा है, हालांकि दो रुपये खर्चा आता नहीं गैस का, लेकिन हम दो रुपये ऐड कर रहे हैं तो एक सौ अट्ठाईस रुपये दोस्तों यहाँ तक हमारे हो गए विद गैस के, यानी गैस के साथ में एक सौ अट्ठाईस रुपये हो गए। तो अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम सोप मोल्ड के अंदर किस प्रकार से इसको फिल कर रहे हैं। तो इस प्रकार से आपको सोप मोल्ड के अंदर ये जो साबुन है इसको फिल करना है और बहुत ही आसान और सिंपल तरीका है। टोटल आधे घंटे का प्रोसेस है, आधे घंटे के अंदर आप बीस तीस किलो साबुन है वो आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने सोप मोल्ड है वो लगभग लगभग फिल कर लिए हैं। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि इस प्रकार का आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं और आप सोच रहे हैं कि मैं थोड़ा सा कम इन्वेस्टमेंट में इसको स्टार्ट कर लूँ, तो आप दोस्तों हज़ार रुपये में भी इसको स्टार्ट कर सकते हैं, पंद्रह सौ में कर सकते हैं, पच्चीस सौ रुपये में कर सकते हैं, सात हज़ार रुपये में कर सकते हैं। ये जो आप मैं आपको सेटअप बता रहा हूँ इसके अंदर हमारे किट आते हैं हज़ार, पंद्रह सौ, पच्चीस सौ और सात हज़ार रुपये के। वो किट लेकर के आप ये बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। और ये जो किट है वो बड़ी आसानी से आप ऑर्डर कर सकते हैं। हमें व्हाट्सअप करना है, स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा है, और अपने घर पे आप इसको मंगवा सकते हैं और अपने घर पे प्रैक्टिकल करके आप इसको सीख सकते हैं। और उसके बाद में आप बड़ी क्वांटिटी के अंदर मटेरियल लेकर के अपना बिजनेस है वो स्टार्ट कर सकते हैं। और जब आप किट से साबुन बनाएंगे तो खुद भी आप इसकी क्वालिटी चेक कर सकते हैं और मार्केट में भी इसकी क्वालिटी है वो चेक करवा सकते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने सभी सोप मोल्ड है वो फिल कर लिए हैं और अब हमें इसको एक घंटे तक छोड़ना है रूम टेम्परेचर पे। तो हम इसको एक घंटे तक छोड़ने वाले हैं। अब फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक घंटे बाद में हमारे साबुन बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और हम अब इस साबुन को बाहर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक साबुन को बाहर निकाला है और यहाँ पर आप इसकी क्वालिटी है वो चेक कर सकते हैं, कितना अच्छा इसका जो कलर है वो आया है और पूरा ट्रांसपेरेंट ये साबुन है। और क्वालिटी यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर कि कितनी प्यारी इस साबुन की क्वालिटी बनी है। तो दोस्तों यहाँ तक हमारा जो खर्चा आया है साबुन के ऊपर वो एक सौ अट्ठाईस रुपये पर केजी में हमने तैयार कर लिया, यानी एक साबुन का अगर हम कॉस्टिंग निकालें तो बारह रुपये अस्सी पैसे में हमारा साबुन है वो यहाँ पर तैयार हो गया। अब दोस्तों सभी साबुन को हम एक एक करके बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकालना बहुत ही आसान है। और दोस्तों ये जो आप सोप मोल्ड देख रहे हैं, ये सोप मोल्ड दोस्तों कभी भी आपके ख़राब नहीं होते हैं। वन टाइम आपको इन्वेस्ट करना है और आप अलग अलग कलर के अंदर, अलग अलग फ्रेगरेंस के अंदर आप साबुन बना सकते हैं। और इसके अंदर डिज़ाइन भी सौ से ज़्यादा डिज़ाइन आप बना सकते हैं, सौ प्रकार के डिज़ाइन बना सकते हैं। बहुत डिज़ाइन आता है इसके अंदर, कितने भी ग्राम का आप साबुन बना सकते हैं। पंद्रह ग्राम से लेकर के आप एक सौ बीस ग्राम तक के हमारे पास सोप मोल्ड अवेलेबल है, आप बना सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको और कोई ज़्यादा जानकारी चाहिए मटेरियल के बारे में, किट के बारे में, तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर आप हमारा व्हाट्सअप प्रोफाइल चेक कर सकते हैं, जो कि हमारा बिजनेस प्रोफाइल है। उसके ऊपर हमारे सारे जितने भी कैटलॉग है वो पड़े हुए हैं, वहाँ पर जाकर के आप प्रोडक्ट चेक कर सकते हैं।
उसके अलावा मैं आपको एक खुशखबरी और देना चाहूँगा कि कुछ ही टाइम में हमारी एक वेबसाइट आने वाली है simple Ayurveda की, उस पर भी आप ऑर्डर कर सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं। वो हम जल्द ही लॉन्च करने वाले हैं, उस पर अभी काम चल रहा है। और उसके बाद में हम आपको देने वाले हैं कॉलिंग सर्विस, तो उसके लिए भी थोड़ा सा टाइम हमें लगेगा। जब भी वेबसाइट लॉन्च होगी तो उसके साथ में हम कॉलिंग सर्विस भी लॉन्च करने वाले हैं, जो कि आप कॉल से भी हेल्प ले सकते हैं। अभी हमारा व्हाट्सअप सपोर्ट आपको रहता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमने सभी साबुन है वो बाहर निकाल लिए हैं। तो यहाँ तक हमारी कॉस्टिंग आई है एक सौ अट्ठाईस रुपये पर के जी। अब दोस्तों हमें इस साबुन को करना होता है पैक, जो कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं कि किस प्रकार से हम इस साबुन को पैक कर रहे हैं। पैक करने के लिए आपको डबल पैकिंग करनी होती है। पहले तो आप इस प्रकार के सिंगल पैकिंग के अंदर आपको साबुन पैक करना होता है, अगर कोई सिंगल सिंगल पीस लेना चाहे तो। और उसके बाद में अगर आप किसी दुकानदार को ये साबुन सेल कर रहे हैं तो आप इस प्रकार की वन के जी की पैकिंग है वो बना सकते हैं, हाफ के जी की भी बना सकते हैं पाँच साबुन डाल करके। तो ये सिंगल पैकिंग हो गई और ये डबल पैकिंग हो गई, यानी इसके ऊपर भी एक पैकिंग और हो गई। तो इसके ऊपर आप देख सकते हैं लेमिनेशन हुआ हुआ है और इसके ऊपर एक कागज़ की पैकिंग और हमने कर रखी है। और इसके ऊपर आप इस प्रकार का स्टिकर है वो भी लगा सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों पैकिंग की और स्टिकर की जो कॉस्टिंग है वो एक किलो के ऊपर दो रुपये आने वाली है, यानी दो रुपये में आपकी डबल पैकिंग हो जाएगी। और ऊपर साबुन के ऊपर आप स्टिकर भी लगा सकते हैं। स्टिकर आप बिल्कुल भी सिंपल बनवाइए, ऊपर हैंडमेड लिखवा दीजिए, अपने ब्रांड का नाम लिखवा दीजिए। मार्केट में किसी भी प्रिंटिंग प्रेस वाले के पास चले जाइए, वो आपको दो मिनट में बना करके दे देगा। अगर आपको सैंपल चाहिए, डिजाइन चाहिए तो आप हमसे ले सकते हैं। मैं आपको फ़ोटोज़ वगैरह भेज दूंगा, जो हमारे पास स्टिकर अवेलेबल हैं उनकी फ़ोटोज़ आपको मैं शेयर कर सकता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर टोटल जो हमारे साबुन की कॉस्टिंग है वो आई है एक सौ तीस रुपये पर केजी, यानी एक किलो साबुन की एक सौ तीस रुपये कॉस्ट आई है और 100 ग्राम पे हमारी कॉस्ट आई है इस साबुन पे तेरह रुपये। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो के अंदर आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझाया है कि कॉस्टिंग आप साबुन की किस प्रकार से कम कर सकते हैं और अच्छा खासा आप मुनाफा कमा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर माल लेकर के और अच्छा खासा बिजनेस आप अपने घर से स्टार्ट कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, एक मार्केट के अंदर कम से कम 200 से 300 दुकानें आसानी से आपको मिल जाती है जहां पर इस प्रकार के साबुन है वो आप सेल कर सकते हैं। अगर उसमें से अगर आप निकालें कि कुछ दुकानदार आपको मना करेंगे, कुछ दुकानदार आपसे लेंगे, तो उसमें से आप 100 दुकानें आसानी से पकड़ सकते हैं। अगर आपने उन 100 दुकानों पे एक एक किलो साबुन भी सेल कर दिया या 10 दुकानों पे 10-10 किलो साबुन भी सेल कर दिया होल सेल के अंदर, तो आप देख सकते हैं कि सात रुपये आपका मार्जिन आ रहा है एक साबुन के पीछे और 10 साबुन के पीछे आपका सत्तर रुपये मार्जिन आ रहा है, तो सात हज़ार रुपये आप डेली का कमा सकते हैं। अगर आप लेबर कॉस्टिंग, उसके ऊपर व्हीकल का खर्चा या फिर और फ्यूल खर्चा जो भी आप निकाल दें दो हज़ार रुपये डेली का, तो भी आप पाँच हज़ार रुपये डेली के आसानी से कमा सकते हैं।
और ये दोस्तों जनरल स्टोर पे बिकता है और जो मनिहारी की दुकानें होती है उस पर बिकता है। उसके बाद में जो मॉल्स होते हैं वहाँ पर बिक जाता है। और जो ब्यूटी पार्लर वाले होते हैं वो भैया इस साबुन को सत्तर अस्सी रुपये सौ रुपये तक में सेल कर देते हैं, इसके अंदर नीम वगैरह का इंग्रेडिएंट्स डाल के, और इसको अच्छी खासी हाई रेंज के अंदर इसको सेल करते हैं विटामिन ए वगैरह डाल करके। तो उनके पास ट्रिक है और वहाँ से कस्टमर है वो हाई रेट में भी ले लेता है, क्योंकि उन पर सभी ट्रस्ट करते हैं कि इनके पास साबुन होगा वो स्किन वाला ही होगा। और वास्तव में ये स्किन फ्रेंडली साबुन है, स्किन के लिए बहुत ही अच्छा साबुन होता है। तो दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताया कि आप homemade sabun का बिजनेस किस प्रकार से स्टार्ट कर सकते हैं और किस प्रकार से इसके ऊपर अच्छा खासा प्रॉफिट है वो कमा सकते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा।